नमस्कार दोस्तों, आज हमारे पास जो प्रॉब्लम आ रही है वो उस प्रॉब्लम का सोल्व आउट हम आज करेंगे। हमारे पास जो आज प्रॉब्लम आ रही है वो ये आ रही है कि हमारे पास एक Printer है और दो सिस्टम है। जो Printer है वो हमने शेयरिंग पे डाल रखा है इस दोनों ही सिस्टम के अंदर। तो एक के अंदर विंडो सेवन है और एक के अंदर विंडो टेन है। तो जो हमारा Printer है वो मेन जो सर्वर जो है जो विंडो टेन से जुड़ा हुआ है और उससे क्या हो रहा है, जैसे विंडो टेन के अंदर अपडेट आ रहा है तो उसके अंदर जो है हमारे विंडो सेवन के अंदर जो है वो प्रिंटिंग आना बंद हो रही है। तो हम जैसे अब हमारे Printer के अंदर आ गए हैं विंडो सेवन वाले के अंदर और प्रिंट दे रहे हैं टेस्ट पेज, तो इसके अंदर आप देख सकते हैं हमारे पास जो है इसके अंदर प्रिंट जो है वो नहीं आ रहा है, यानी कमांड्स तो दे रहा है लेकिन आगे प्रिंट नहीं हो रहा। तो इसकी ये क्या प्रॉब्लम है, इसका कैसे सोल्व आउट निकाला जाएगा वो उसके बारे में मैं आज आपको बताऊंगा। तो आप देख सकते हैं मैंने प्रिंट दिया है लेकिन मेरे Printer के अंदर है प्रिंट नहीं आ रहा, लेकिन Printer जो है वो कनेक्टेड है एकदम प्रॉपर तरीके से मेरे इस सिस्टम के साथ। तो इस प्रॉब्लम का आज हम सोल्व आउट निकालेंगे। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, हमारे पास जो दूसरा हमारा जो विंडो टेन वाला जो सिस्टम है उसके ऊपर हम चले जाएंगे। वहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने सिक्योरिटी अपडेट्स जो आई हुई थी उसको uninstall किया है। तो लेकिन आप इसे कैसे करेंगे, इसके लिए हमें सबसे पहले जो है इसके कंट्रोल पैनल के अंदर जाना पड़ेगा। तो मैं जैसे अब आपको कंट्रोल पैनल जो है वो खोल के दिखाऊंगा, उसके अंदर क्या सेटिंग्स होते हैं और वहाँ पे जाके कैसे हमें उस सेटिंग को uninstall करना होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने अभी कंट्रोल पैनल खोल दिया है। इसके अंदर आपको व्यू uninstall प्रोग्राम के ऊपर क्लिक करना है, जो सबसे नीचे आता है, प्रोग्राम लिखा हुआ होता है इसके नीचे आता है। तो यहाँ क्लिक कर देंगे। इसके बाद में हम जाएंगे व्यू uninstall अपडेट, जो सबसे ऊपर ही आप देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने क्लिक किया। उसके बाद में आप देख सकते हैं यहाँ पे security win update for Windows Microsoft Windows, तो इसको हम uninstall करेंगे। तो इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी uninstall पे लगा चुका है, मैं लगा चुका हूँ। तो आप इसको है राइट क्लिक करके uninstall करेंगे। उसके बाद में आपके पास कुछ ऐसा जो है वो डिस्प्ले नज़र आएगा। तो इसके अंदर आपको पाँच से दस मिनट uninstall होने में लगेंगे। यहाँ पे आपको कोई पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। और जैसे ही ये uninstall हो जाएगा उसके बाद में आपके पास जो है एक ऐसे रीस्टार्ट का ऑप्शन आएगा, तो आप अपने सिस्टम को रीस्टार्ट कर देंगे। तो रीस्टार्ट होने के बाद में जो रीस्टार्ट जब होगा तो उस समय आपको ये जो है पाँच से दस मिनट तक का समय ले सकता है। ठीक है, तो हमने मैं जो मैंने आ, मेरा जो विंडो टेन जो था उसको पीसी था उसको रीस्टार्ट कर दिया है। तो आप देख सकते हैं इस रीस्टार्ट हो रहा है यहाँ पे। यहाँ पे थोड़ा सा समय लगेगा इसके अंदर रीस्टार्ट होने के अंदर। Getting Windows ready, don't turn off your computer, ऐसा कुछ लिखा हुआ आएगा। इसके बीच में आपको कहीं भी अपने सिस्टम को बंद नहीं करना है। तो यहाँ पे जो देख सकते हैं वन परसेंट हो चुका है, ऐसे ही हंड्रेड परसेंट तक ये होगा। उसके बाद में हमारा जो है डिस्प्ले एज it is आना शुरू हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो सिस्टम है वो अपडेट ले रहा है, उसके बाद में जो है वो वापस रीस्टार्ट हो रहा है। तो आप देख सकते हैं हमारा जो सिस्टम है वो रीस्टार्ट हो चुका है। ठीक है, इसके रीस्टार्ट होने के बाद में वापस हम इसके जो है Printer की से Printer के ऊपर चले जाएंगे, कंट्रोल पैनल को ओपन करके। उसके बाद में तो यहाँ पे हम जो है अपने Printer के ऊपर आ चुके हैं। Printer के ऊपर राइट क्लिक करेंगे, उसके बाद में जो है Printer प्रॉपर्टीज़ के अंदर ऊपर क्लिक करेंगे, उसके बाद हमारे पास जो सेटिंग खुल जाएगी। उसके बाद में आप देखेंगे नीचे टेस्ट पेज का ऑप्शन दिया हुआ है, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे तो इसके यहाँ से क्या होगा, हमारा जो टेस्ट पेज आ जाएगा। तो यहाँ पे मैंने क्लिक कर दिया है। उसके बाद में आप देख सकते हैं हंड्रेड परसेंट सोल आउट है इसका, इसके अंदर कोई इतनी ज़्यादा मुश्किल की बात नहीं है। इसके अंदर देख सकते हैं जो है इसके अंदर प्रिंटिंग होके प्रिंट के अंदर आ चुका है, Printer से प्रिंटिंग हो चुकी है। तो आप देख सकते हैं कोई इसके अंदर दिक्कत नहीं है, प्रिंटिंग एकदम प्रॉपर तरीके से सही तरीके से हो चुकी है। अब हम क्या करेंगे, ये तो हो गया विंडो टेन का। उसके बाद हम चले जाएंगे हमारा जो पास में जो दूसरा जो पीसी पड़ा है जिसके अंदर विंडो सेवन है, उसके अंदर भी हम टेस्ट पेज निकाल के मैं आपको बताऊंगा कि ईजिली तरीके से आपको वापस इसे कनेक्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं, क्यों ऑलरेडी ये पहले से कनेक्टेड था, वहाँ पे खाली अपडेट्स की इशू आ रहा था। तो यहाँ पे जो है मैं मैंने राइट क्लिक कर दूंगा मेरे Printer के ऊपर और उसके बाद मैं Printer प्रॉपर्टीज़ के अंदर जाऊंगा। ये मैं Printer प्रॉपर्टीज़ के ऊपर क्लिक कर दिया। उसके बाद में जो वहाँ यहाँ पे मैं टेस्ट पेज निकालूंगा, तो टेस्ट पेज के ऊपर क्लिक किया है। आप देख सकते हैं हमारे जो पास के अंदर Printer पड़ा है इसके अंदर हंड्रेड एंड वन परसेंट जो है प्रिंट होके आएगा, इसके अंदर कोई इशू नहीं आएगा, क्योंकि इसकी मेन दिक्कत जो है अपडेट्स की वजह से आ रही है। विंडो टेन के अंदर ये अपडेट्स की वजह से जो है हमारा Printer जो है शेयरिंग वाला ये प्रिंट देना छोड़ देता है कभी-कभी। तो आप देख सकते हैं इसके अंदर प्रिंट हो गया है। अब मैं आपको प्रिंट दिखा देता हूँ। ये देख सकते हैं प्रिंट हो चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, एक जो है हमारे जो वर्ड जो फ़ाइल होती है उसके ऊपर जो हम वहाँ से एक प्रिंट निकालेंगे। मैंने यहाँ पर एक्स वाई जेड कुछ भी कॉपी पेस्ट करके एक पेज बना दिया है, उससे हम क्या करेंगे, एक बार प्रिंट निकाल के आपकी तसल्ली के लिए मैं एक दूसरा पेज निकाल के आपको बता देता हूँ। जैसे मैंने अभी इसको प्रिंट दिया है, ठीक है, मैं ओके कर दूँगा प्रिंट के ऊपर। तो जैसे प्रिंट दिया है इसके बाद में आप देख सकते हैं मेरे Printer के अंदर जो है एकदम प्रॉपर तरीके से प्रिंटिंग होके आ जाएगी। तो इस तरह से आप अपने विंडो टेन के अंदर इस दिक्कत को आप इजीली ही अपने हैंड के ऊपर इसको इस प्रॉब्लम को सोल्व आउट कर सकते हैं। आप देख सकते हैं मैंने आपके सामने किया है, नौ कुछ भी इसके अंदर मैंने वो एक्स वाई जेड कुछ भी नहीं किया है। जो नॉर्मली चीज़ थी वो मैंने आपको ईजिली तरीके से बता दी है कि आप इसको अपडेट्स को uninstall करके और कैसे इसको जो है अपने Printer को प्रिंट निकाल सकते हैं।